कर रहे थे Sizing के बारे में। टॉपिक को हम लोग ख़त्म करेंगे। पर रिव्यू कर लेते पीछे। पढ़ाया हुआ है, मोबाइल रखो सही से। हम लोग शुरू से एक बार देखते चलते हैं, जो पढ़ाया हो चुका है उसको हम लोग स्पीड में आगे बढ़ जाएँगे, बस समझ। तो ऑब्जेक्टिव हम लोग क्लियर है, Sizing क्यों करते हैं और Sizing किसका करते हैं, तो वार्पिंग का, वार्प यान का। वार्पिंग में हम लोग को वार्प यान का रिक्वायरमेंट, तो वार्प यान का ही Sizing होता है, वेफ्ट यान का नहीं होता, क्लियर है। और क्यों करते हैं, तो जो हेयरीनेस रहता है उसको आ, हाँ उसको एडहेसिव मतलब चिपकाने के लिए, ठीक है, प्रोट्रूडिंग फाइबर को हम लोग सरफेस पे ही चिपक जाए उसको Sizing करते हैं, ताकि जब वीविंग में हम लोग यान यूज़ करें तो उसको प्रोट्रूडिंग फाइबर उसको ऑब्जेक्ट ना करे और यान ब्रेकेज कम, ठीक है, मतलब वीविंग को आसान बनाने के लिए हम लोग Sizing करते हैं। और Sizing के बाद हमारा ये भी देखा है कि जो एडहेसिव यूज़ करते हैं तो उससे हमारा यान का स्ट्रेंथ भी बढ़ जाता है। ये लूम का हमारा जहाँ जहाँ से पैसेज ऑफ यान है लूम से, ये हमारा बीम है जो तैयार होता है, वार्पिंग वार्प यान इसी बीम में तैयार होता है, ठीक है। उसके बाद ये कहाँ से पास होता है, इसमें से यान निकल कर अनवाइंड होता है, ये बैक रेस से पास होता है। ड्रॉप वायर जो स्टॉप मोशन का काम करता है, सारा जो इसके होल्स रहते हैं वहाँ से सारा यान हमारा पास होता है। उसके बाद हमारा हिल फ्रेम, हिल फ्रेम में हिल आई रहते हैं, उसके आई से उसके होल है उसका यान हमारा पास होता है, जो शेडिंग का काम करता है। उसके बाद हमारा रीड है, रीड के डेंट से पास होता है, तब फाइनल जाकर हमारा फैब्रिक बनता है। तो ये सारे जो लूम्स पार्ट में हमारा यान पास हो रहा है तो वहाँ पे अब्रेजन होता है, हाँ, घिसाव होता है मेटालिक पार्ट। तो अब्रेजन के चलते यान में ब्रेकेज ना हो और दूसरा हमारा हेयरीनेस के चलते ब्रेकेज ना हो, उससे बचने के लिए हम लोग Sizing करते हैं कि वीविंग में हमारा लूम चलते रहे बिना फॉल्ट का, बिना ब्रेकेज, ठीक है। तो ये पर्पज़ हमारा Sizing का है। ये डिफरेंसेज है साइज यान और अनसाइज यान में, ठीक है। तो ये जब हमारा यान था, जब वार्पिंग में Sizing नहीं हुआ था, तो इसमें दिख रहा है ये हमारा यान एक्सिस है और एक्सिस के अराउंड हमारा बहुत सारे प्रोट्रूडिंग फाइबर है सरफेस पे, ठीक है। Sizing के बाद देखो वो बहुत सारे फाइबर हमारा सरफेस पे वो अड़े से वहाँ चिपक गया वो, है ना, तो इस पर हमारा सरफेस पे लेड हो गया, ठीक है। तो ये फ़ायदा है अनसाइज यान और साइज यान में। बेनिफिट क्या है, Sizing करने का क्या फ़ायदा होगा, तो सबसे पहले तो यान ब्रेकेज को प्रिवेंट करता है। वीविंग में जो यान ब्रेकेज किसके कारण आ रहा था, तो अब्रेजन के चलते, है ना, चूँकि फ्लेक्सिंग मूवमेंट हो रहा है हमारा, दस हज़ार धागा अगर वार्पिंग भी में है वो continuous move up down up down हो रहा है हिल फ्रेम के चलते, शेडिंग बनाने के चलते, तो उसके चलते जो हमारा के चलते जो ब्रेकेज आ रहा था। दूसरा कि बहुत सारा हमारा मेटालिक पार्ट से पास हो रहा है यान, तो उसके चलते अब्रेजन जो हो रहा था, उस कारण से जो ब्रेकेज आ रहा था उसको वो प्रिवेंट करता है Sizing करने, ठीक है। तो it prevent the warp yarn breakage due to abrasion with neighbouring yarns, मतलब पास पास वाला यान, और with back rest heel eye back rest heel eye and reed ये किसका पार्ट्स है? लूम का पार्ट्स है, ठीक है? तो दो प्रकार से ब्रेकेज को कम करता है Sizing करने के बाद। किससे? तो अब्रेजन विथ नेबरिंग यान मतलब दस या धागा के ऊपर नीचे अगर हम लोग करेंगे तो सौ होगा, दोनों यान सट सट के जाएगा तो। दूसरा घिसाव कहाँ होगा? तो जहाँ जहाँ से पास होगा यान मेटालिक पार्ट से, लूम का मेटालिक पार्ट्स कौन कौन सा है? तो बैक रेस्ट है, हील्ड आई है और रीड है, ठीक है? तो ये सारे जगह से जो अब्रेजन होगा उसको वो कम करता है। अब्रेजन के चलते जो ब्रेकेज हो रहा था उसको वो मिनिमाइज करता है Sizing के बाद। It improves the yarn strength by ten to twenty percent, ठीक ना? तो Sizing करने से एक तो फ़ायदा हमारा ये हुआ कि यान ब्रेकेज जो हो रहा था हमारा वीविंग में उसको कम कर दिया वो। दूसरा फ़ायदा ये हुआ कि Sizing से हमारा टेन टू ट्वेंटी परसेंट उसका यान का स्ट्रेंथ भी बढ़ गया। तो और हमारी ये अच्छी बात है, और हम स्पीड में हम लूम को चला सकते हैं क्योंकि यान का स्ट्रेंथ हमारा बढ़ गया है, ठीक है? तो दोनों फ़ायदा हमारा हुआ, ब्रेकेज कम किया और यान का स्ट्रेंथ भी बढ़ गया। हालांकि हमारा जो पर्पज़ है वो स्ट्रेंथ बढ़ाने का नहीं है। Sizing हम लोग क्यों करते हैं? स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए नहीं करते हैं। हम लोग इसलिए करते हैं कि प्रोट्रूडिंग फाइबर हमारा पे चिपक जाए, हम लोग जो है प्रोटेक्टिव फिल्म हम लोग इसमें अप्लाई करते हैं यान सरफेस पे, यान को स्मूथ बनाने के लिए, है ना? प्रोटेक्टिव फिल्म उसमें अप्लाई होता है Sizing के द्वारा, ताकि उसके क्या होता है कि हमारा हेयरीनेस जो है वो सरफेस पे लेड होता है, ठीक है? तो ये हमारा प्राइमरी ऑब्जेक्टिव था, लेकिन उसके देखा गया कि वो करने से हमारा यान का स्ट्रेंथ भी बढ़ जा रहा है। अच्छी बात है, प्लस पॉइंट। Sizing के बाद यान का जो करेक्टरिस्टिक्स है, उसको यहाँ पे दिखाया गया है। तो सबसे पहले इसका स्ट्रेंथ बढ़ गया हमारा, है ना? दूसरा है कि लोअर एलोंगेशन, ये ये थोड़ा सा प्रॉब्लम है लोअर एलोंगेशन। पहले जो यान था हमारा जब Sizing नहीं होता तो उसमें एलोंगेशन मतलब इलास्टिक प्रॉपर्टी ज़्यादा था, Sizing के बाद ये थोड़ा कम जाता है, लेकिन ये एडमिसेबल है, ये ज़्यादा भी कम नहीं होता, ठीक है? ये ये हमारा एलोंगेशन थोड़ा कम जाता है लेकिन चल सकता है, वो नहीं है। हाँ, अगर हम लोग Sizing प्रॉपर नहीं करेंगे और ये बहुत कम हो जाएगा तब प्रॉब्लम आएगा, ठीक है? उसके बाद हायर बेंडिंग रिजिडिटी, थोड़ा इसको स्टिफनेस आ जाता है, Sizing अप्लाई करते हैं उसके स्टिफनेस आ जाता है, तो बेंडिंग रिजिडिटी इसका मतलब बेंड करने में रिजिडिटी वो रेसिस्ट करेगा, वो थोड़ा हो जाता है higher. Higher abrasion resistance, abrasion का रेसिस्टेंस में हायर हो जाता है, मतलब अब्रेशन रेसिस्टेंस के चलते हमारा यान ब्रेकेज कम से कम होगा। लोअर हेयरीनेस, हेयरीनेस सारा सरफेस पे चिपक गया वो। लोअर फ्रिक्शनल रेसिस्टेंस, स्मूथ हो गया यान तो उसका फ्रिक्शनल रेसिस्टेंस लोअर हो गया। तो ये सारे हमारा उसका साइज का करेक्टरिस्टिक गुण है। अच्छा, ये Sizing में ये इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस है। इस टर्म में हम लोग Sizing में हम लोग टेक्निकल टर्म में बात करते हैं साइज कंसंट्रेशन परसेंटेज, ठीक है? मतलब जो साइज मटेरियल लेंगे, साइज पेस्ट जो बनाएंगे, जो हम लोग यान पे हम लोग प्रोटेक्टिव लेयर अप्लाई करना है, तो उसमें कंसंट्रेशन कितना होना चाहिए, कितना परसेंटेज कंसंट्रेशन, कितना उसमें एड ऑन, मतलब Sizing के बाद कितना उसमें साइज मटेरियल रहना चाहिए, ठीक है? <coughs> और जो हम लोग देखे थे कि साइज बॉक्स से जो पिकअप करता है, है ना, यान को डालते हैं इमर्सन रोलर से साइज पिकअप करता है, तो उसका परसेंटेज वेट वेट पिकअप जिसको हम लोग बोलते हैं वेट पिकअप, वो कितना होना चाहिए, उसका क्या फार्मूला है, तीनों का फार्मूला यहाँ पे दिया हुआ है।
सॉरी साइज़ कंसंट्रेशन है कि जितना भी हम साइज़ मटेरियल जो लिए हैं, जैसे स्टार्च लिए, है ना तो उसका जो ओवन ड्राई मास मतलब पेस्ट वाला नहीं, पेस्ट में तो हम लोग वाटर भी मिलाते हैं और भी केमिकल मिलाते हैं, नहीं, ओवन ड्राई मतलब ड्राई वेट कितना था उसका Size material का, ठीक है, डिवाइडेड बाई टोटल पेस्ट का मास, मान लीजिए कि 700 लीटर का हम लोग पेस्ट बनाए, ठीक है, तो उसमें ओवन ड्राई मास कितना था उसका, ठीक है, तो oven dry mass size material का डिवाइडेड बाई टोटल पेस्ट का मास इन टू हंड्रेड, तो ये बना, ये हमारा बताएगा उसमें कंसंट्रेशन परसेंटेज इसका Sizing का, ठीक है। हम लोग एस बाई पी हम लोग डिनोट करते हैं। दूसरा है हमारा साइज़ एड ऑन परसेंटेज, मतलब Sizing के बाद कितना उसमें Sizing मटेरियल यान में आया, तो हम लोग बोलते हैं साइज़ एड ऑन परसेंटेज, ठीक है। तो उसका फार्मूला है oven dry mass of size material, जो ऊपर हम लोग लिखे थे, मतलब Sizing का जो ड्राई मास कितना था divided by oven dry mass of unsized yarn. Sizing से पहले यान टोटल बीम में मान लीजिए दस हज़ार धागा है, तो टोटल वेट कितना है यान का Sizing के पहले का, ठीक है, तो वो क्या देगा हमारा साइज़ एड ऑन परसेंटेज, मतलब टोटल जो हमारा अनसाइज यान का जो वेट था उसमें कितना मटेरियल हमारा ऐड हुआ, dry material sizing material, वो हमको बताएगा कितना परसेंटेज ऐड ऑन हुआ है, है ना, यान में कितना परसेंट Sizing ऐड ऑन हुआ है। क्लियर हुआ। दूसरा हमारा वेट पिकअप, ठीक है, वेट पिकअप कहाँ पर होगा, साइज बॉक्स में। साइज बॉक्स में कितना पिकअप किया वो साइज पेस्ट, उसको हम लोग बोलते हैं वेट पिकअप। में है मास ऑफ साइज पेस्ट, ठीक है, कितना मास उसका साइज पेस्ट का कितना मास था, divided by oven dry mass of unsize mass, है ना, मतलब अनसाइज यान का कितना मास है टोटल वेट, ठीक है, तो ये दे देगा हमको वेट पिकअप, ठीक है। अब ये तीनों को हम लोग कोरिलेट करते हैं, तो कोरिलेट करने के बाद ये आया कि वेट पिकअप जो होगा इसको हम लोग, तो हम लोग ये है इसको एस बाई वाई लिखें, क्योंकि ओवन ड्राई मास को हम लोग क्या बोल रहे हैं, एस बोल रहे हैं, साइज पेस्ट को पी बोल रहे हैं, ठीक है, ओवन ड्राई मास है तो यहाँ पे एस लिख दिए हम लोग। Oven dry mass of unsize yarn तो हम लोग इसको वाई लिख लिए, वाई लिख रहे हैं यान के लिए, ठीक है, डिनोट कर रहे हैं। अब इसमें देखो मास ऑफ साइज पेस्ट, तो ये हो गया पी, पी डिनोट किए थे हम लोग। Oven dry mass of unsize yarn, Y किए थे तो वाई हो गया, ठीक है। ये दोनों परसेंटेज में रहेगा, ये वेट पिकअप हमारा परसेंटेज में नहीं रहेगा, ठीक है। अब इसको हम लोग कोरिलेट करते हैं इन दोनों के बीच में, कंसंट्रेशन और साइज एड ऑन के बीच में। तो पी बाई वाई को हम लोग लिख सकते हैं S by Y into hundred into P by S into hundred. अगर इसको हम लोग देखेंगे तो एस से एस कट जाएगा, हंड्रेड से हंड्रेड कट जाएगा, तो बचेगा पी बाई वाई। तो पी बाई वाई को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं ताकि इन दोनों में रिलेशन आने के लिए, ठीक है। तो ये S by Y into hundred क्या था, ये वाला हमारा size add on percentage, size add on percentage हो गया, ठीक है। P by S, P by मतलब इसका अपोजिट, इसका अपोजिट वन बाई, ठीक है, तो नीचे आ गया ये, तो क्या हो गया ये कंसेंट साइज कंसंट्रेशन। तो weight pickup equal to add on percentage divided by concentration percentage, ठीक है। तो ये हमारा हो गया आ, उसका डेफिनेशन Sizing का।
समझ में आया डाउट है किसी को? आगे बढ़े हम लोग। मतलब साइज़ कंसंट्रेशन क्या हो गया, वेट पिकअप किसको बोलते हैं हम लोग, और साइज़ एडन का क्या फार्मूला, ठीक है, ये तीनों का हमारा रिलेशन हो गया। नेक्स्ट हमारा है Sizing वीविंग कर्व, ठीक है। तो हम लोग वीविंग में देखते हैं कि साइज एड ऑन, अभी हम लोग देखें कि size add on, weight pickup, concentration, एक इसका वैल्यू कितना होना चाहिए ताकि हमारा ब्रेकेज कम से कम हो लूम पे, <laughs> ठीक है। तो उसको हम लोग निकालते हैं Sizing वीविंग कर्व से, हम लोग ऑप्टिमम लेवल का निकालते हैं कि ऑप्टिमम लेवल हमारा साइज एड ऑन कितना होना चाहिए ताकि जिस पॉइंट पे हमारा मैक्सिमम आउटपुट मिले, मैक्सिमम हमारा मतलब ब्रेकेज कम से कम हो और लूम का जो एफिशिएंसी है वो मैक्सिमम हो। उसको किससे हम लोग निकालते हैं, तो Sizing वीविंग कर्व से, ठीक है। For the sizing process depending on the size material used there is a target add on for the optimum performance of the warp yarns in the weaving performance. मतलब इसमें साइज एड ऑन का एक ऑप्टिमम टारगेट है, उसके बियॉन्ड अगर जाएँगे तो प्रॉब्लम है, उसके नीचे आएँगे तो हमारा लूम का प्रॉब्लम है। तो ऑप्टिमम लेवल हमको कहाँ से अचीव होगा, तो Sizing weaving curve. This can be understood from the sizing weaving curve. ये हमारा Sizing वीविंग कर्व, इसमें एक तरफ है वार्प ब्रेकेज रेट, दूसरा तरफ है लूम एफिशिएंसी, ठीक है। जितना ब्रेकेज ज़्यादा होगा इसका इतना हमारा एफिशिएंसी कमेगा। और ये नीचे में हमारा साइज एड ऑन परसेंटेज है, ठीक है। ये जो डार्क लाइन है ये हमारा दिखा रहा ब्रेकेज, ब्रेकेज रेट, ठीक है। और जो हमारा डॉटेड लाइन है ये हमारा लूम एफिशिएंसी बता रहा है। तो जब इनिशियल पोजीशन पे यहाँ पे साइज एड ऑन था, तब साइज एड ऑन कम कर रहे थे हम लोग, कम लिए थे, ठीक है, यहाँ पे था। तो यहाँ पे देखो ये हमारा ब्रेकेज रेट कितना है हमारा, सबसे ज़्यादा है, है ना। यहाँ पे ब्रेकेज रेट है, अगर हम साइड यहाँ पे लेंगे हम लोग तो ब्रेकेज रेट हमारा हाई था और लूम एफिशिएंसी कम था। अब धीरे धीरे बढ़ो आगे तरफ, इधर बढ़ो, ठीक है। धीरे धीरे बढ़ रहे हैं तो क्या हो रहा है, ब्रेकेज हमारा बढ़ते जा रहा है, ठीक है। हाँ, ब्रेकेज सॉरी कम हो रहा है धीरे धीरे और लूम एफिशिएंसी बढ़ रहा है, ठीक है। तो एक पॉइंट ऐसा अगर धीरे हम साइड ऑन बढ़ाते बढ़ाते यहाँ पे आएँगे हम लोग इस पॉइंट पे, तो ब्रेकेज सबसे कम यहाँ पे इस पॉइंट पे मिलेगा हमको, और एफिशिएंसी लूम का सबसे ज़्यादा इस पॉइंट पे हमको, मतलब इस पॉइंट पे एड ऑन परसेंटेज पे वार्प ब्रेकेज जो होगा वो सबसे कम होगा और लूम एफिशिएंसी हमारा सबसे ज़्यादा होगा। अब इसके बियॉन्ड अगर हम लोग एड ऑन फिर और बढ़ाते हैं तो फिर ये अपोजिट होगा ये, ठीक है। फिर ब्रेकेज इसका बढ़ते जाएगा और लूम एफिशिएंसी हमारा डाउन होते जाएगा। तो ये हमारा टारगेट पॉइंट है, ठीक है। तो इस पॉइंट पे हम रखेंगे तब हमारा वार्प ब्रेकेज सब कम, सबसे कम होगा और हमारा लूम एफिशिएंसी सबसे ज़्यादा होगा, ठीक है। ऐसा अच्छा, शुरू में हमारा क्यों कम हो रहा था, यहाँ पे जब तो हमारा एड ऑन था तो ब्रेकेज हमारा सबसे ज़्यादा था, क्यों, क्या प्रॉब्लम है इसमें?
का मतलब ये हुआ कि जो हम लोग प्रोटेक्टिव फ़िल्म जो लेयर हम लोग जो कोटिंग कर रहे हैं यार्न सरफेस पे, वो प्रॉपर कोटिंग नहीं हुआ है, क्योंकि एडोन कम था हमारा। एडोन कम होने के कारण वो लेयर जो कोटिंग जो हुआ फ़िल्म का साइज़ फ़िल्म का, वो कोटिंग प्रॉपर नहीं हुआ और जो अब्रेशन रेसिस्टेंस जितना अब्रेज करना चाहिए था, जितना रेसिस्ट करना चाहिए था, वो नहीं हुआ, है ना? हमारा हेयरनेस उतना उसमें सरफेस पे नहीं एडेसिव हुआ, चिपका, ठीक है? इसके कारण हमारा ब्रेकेज ज़्यादा हुआ, ठीक है? अब जैसे जैसे हम लोग एडोन बढ़ाएँगे, उसका प्रोटेक्टिव जो फ़िल्म है यार्न सरफेस पे, वो बढ़ेगा, प्रॉपर होगा, उतना अच्छा उसमें स्मूथनेस यार्न होगा, अब्रेशन रेसिस्टेंस बढ़ेगा और हेयरीनेस कमेगा, ठीक है? तो ये हमारा टारगेट एड ऑन हो गया, साइज़ एड ऑन, समझ में आया? तो ये इसको बोलते हैं हम लोग Sizing वीविंग कर्व। ये क्या बताता है? ये बताता है कि ऑप्टिमम लेवल एड ऑन कितना होना चाहिए यार्न में। ऐसा नहीं कि हम कुछ बहुत ज़्यादा वैल्यू रख देंगे, ठीक है? तो अभी हमारे यूजफुल नहीं है, क्योंकि यार्न हमारा देख रहे हैं कि ब्रेकेज बढ़ जा रहा है हमारा। तो ये ऑप्टिमम लेवल अचीव करने के लिए हम लोग Sizing वीविंग कर्व से तो उसी के बारे में बताया गया जो अभी हम समझाएँ। At very low level of size add on, जब बहुत कम था हमारा size add on, the yarn is not adequately covered by the size film. Size film था वो अच्छा से कवर उसको नहीं किया था यार्न को, चूँकि एड ऑन कम था हमारा शुरू में। And therefore the yarn is not protected from the abrasion with various loom parts, है ना? जब कम था हमारा साइज़ एड ऑन तो उसका अब्रेजन जितना होना चाहिए तो वो अब्रेज नहीं किया और रेसिस्ट नहीं कर पाया और वो वहाँ पे ब्रेकेज होने लगा। तो warp breakage rate is generally high at low level of size add on, ठीक है? तो लो लेवल साइज़ एड ऑन रहेगा तो हमारा वार्प ब्रेकेज ज़्यादा रहेगा। The performance of the yarn in weaving improves as the size add on increases, है ना? अब जैसे जैसे साइज़ एड ऑन बढ़ा रहे हैं हम लोग तो उसका परफॉर्मेंस इंक्रीज कर रहा है, यार्न ब्रेकेज कम हो रहा है, लूम का एफिशिएंसी बढ़ रहा है हमारा, जैसा कि कर्व में दिख रहा था। तो optimum add on level is marked by very low level of warp breakage rate, ठीक है? ऑप्टिमम लेवल किसका, किसको बोल रहे हैं? जहाँ पे सबसे कम ब्रेकेज हो रहा है वार्प का और लूम का एफिशिएंसी सबसे ज़्यादा हो रहा है, उसको हम लोग क्या बोल रहे हैं? Optimum level of size add on, ठीक है? अब उसके बाद अगर उसके बियॉन्ड और एड ऑन करते हैं तो क्या होता है? However if the size add on is higher than the optimum level then warp breakage rate increases again largely due to the loss of elongation and increase in bending rigidity. अगर और ज़्यादा बढ़ाएँगे तो उसमें एलोंगेशन यार्न का खत्म हो जाएगा, बेंडिंग रेट मतलब ज़्यादा स्टिफ हो जाएगा यार्न और उसके बाद यार्न ब्रिटल होकर टूट जाएगा वो, ठीक है? तो ब्रेकेज रेट बढ़ जाएगा। तो ऑप्टिमम लेवल तक ही हमको रखना है। ये हम लोग ऑलरेडी डिस्कस Sizing मटेरियल के बारे में डिटेल में हम लोग डिस्कस कर चुके हैं कि Sizing मटेरियल में क्या क्या होना चाहिए। तो हमारा।
डिजायरेबल इसको थोड़ा देख लो। The fundamental objective of the sizing can be achieved only by impregnating the yarn with the appropriate size mixture consisting of various ingredients in suitable proportion. हाँ हम लोग साइज़ बॉक्स में देखे थे <coughs> कि कई तरह का उसमें Sizing मटेरियल इंग्रेडिएंट्स का यूज़ किए थे, है ना? और उसका प्रोपोर्शन भी फिक्स था सुटेबल प्रोपोर्शन में हम लोग डिफरेंट मटेरियल अलग अलग जिसका काम था, जैसे स्टार्च का काम था एडहेसिव का काम कर रहा था सॉफ्टनर हम लोग यूज़ कर रहे थे, जो हमारा फ़िल्म को जो है फ्लेक्सिबल बना रहा था स्मूथ बना रहा था। उसी प्रकार से हम लोग एंटी स्टैटिक हम लोग इसका एजेंट का यूज़ कर रहे थे हम लोग एंटी माइक्रोबियल एजेंट का यूज़ कर रहे हैं हम लोग। तो वो सुटेबल प्रोपोर्शन में होना चाहिए साइज़ बॉक्स में, तब जाके ऑप्टिमम परफॉर्मेंस हमको मिलेगा। Each ingredient should impart a particular property to the yarn. Desirable property of sizing material sizing material का जो है हमारा वो प्रॉपर्टीज़ कैसा होना चाहिए, ठीक है? The sizing material must fulfill some essential properties and at the same time it is expected that it will have some additional desirable properties. The sizing material must form a smooth and uniform. पहला क्या होना चाहिए कि Sizing मटेरियल जो हम लोग अप्लाई कर रहे हैं यहाँ पे, वो जो कोटिंग बने वो स्मूथ और यूनिफॉर्म रहे, ठीक है? Sizing मटेरियल ऐसा हो कि जो कोटिंग प्रोटेक्टिव कोटिंग जो बन रहा है यार्न सरफेस वो कैसा रहे, स्मूथ और यूनिफॉर्म रहे। पहला ही हो गया। This is known as film forming property, ठीक है? तो इसको क्या बोलते हैं, फिल्म फॉर्मिंग प्रॉपर्टीज बोलते हैं हम लोग Sizing मटेरियल को, ठीक है? The coating will not aimed the protruding fibers on the yarn body but also protect the yarn structure from repeated abrasion during weaving, ठीक है? कोटिंग कैसा होना चाहिए कि जो हेयरीनेस है वो सरफेस पे उसको चिपका दें और उसमें हमारा एब्रेजन रेजिस्टेंस बढ़ा दें, ठीक है? ये ऐसा होना चाहिए। प्रॉपर्टीज उसको हो गया। पहला प्रॉपर्टी था कि यूनिफॉर्म होना चाहिए, है ना, और हमारा स्मूथ होना चाहिए। दूसरा प्रॉपर्टी क्या है कि यार्न का हेयरीनेस को सरफेस पे एम्ड कर दे, चिपका दे और उसका एब्रेजन रेजिस्टेंस बढ़ा दे। The size film should adhere with the fibres strongly to prevent shedding. और ऐसा होना चाहिए उसमें प्रॉपर्टी, साइज फिल्म है वो यार्न के साथ मतलब चिपक के रहे, ऐसा नहीं कि वीविंग में जाके वो यार्न फिल्म अलग गिरने लगे, वो उसको हम लोग बोलते हैं शेडिंग, है ना। क्या बोलेंगे, शेडिंग मतलब ड्रॉपिंग ऑफ साइज फिल्म। अगर लूम पे जाके वो अगर ड्रॉप हो रहा साइज फिल्म जो अप्लाई की हम लोग, अगर वो ड्रॉप गिर रहा तो वो प्रॉब्लम है, वो नहीं होना चाहिए, ठीक है। उसको पर्टिकुलर प्रॉब्लम को हम लोग शेडिंग बोलते हैं, तो शेडिंग नहीं होना चाहिए। The film should also have enough flexibility to cope with the flexing और बेंडिंग ऑफ यार्न। तो फिल्म अप्लाई किए हैं हम लोग, प्रोटेक्टिव फिल्म जो अप्लाई किए हैं Sizing मटेरियल का यार्न पे, तो वो फ्लेक्सिबल होना चाहिए। ऐसा नहीं कि एकदम रिजिड एकदम हार्ड होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए। वो फ्लेक्सिबल होना चाहिए कि लूम पार्ट के साथ वो फ्लेक्स कर ले, ठीक है। तो ये प्रॉपर्टी, तीन चार प्रॉपर्टी हमको ये देखना पड़ेगा चूज़ करने के टाइम, ये सारा प्रॉपर्टीज हमको मिल रहा कि नहीं हम लोग Sizing.
इसमें भी हम लोग देखे थे कि दो प्रकार के इंग्रेडिएंट्स था, है ना, एक प्राइमरी एक सेकेंडरी। प्राइमरी था कि वो जो एसेंशियल है एकदम रहना ही रहना है, और दूसरा था डिजायरेबल कि वो हम लोग को रिक्वायरमेंट के अनुसार हम लोग उसको रख सकते हैं या फिर नहीं रख सकते। तो, तो इसमें तीन तीन था हमारा principal component of sizing recipe जो हमको एसेंशियल है, हैं, तो उसमें क्या क्या था, एडेसिव, लुब्रिकेंट या सॉफ्टनर्स या एंटी माइक्रोबियल एजेंट या एंटीसेप्टिक्स, ये तीन हमको उसमें मिनिमम चाहिए चाहिए। इसके अलावा अगर रिक्वायरमेंट पर्टिकुलर कोई प्रॉपर्टीज़ को हमको इन, उसमें इनबिल्ड करना है, हैं, सरफेस पे यार्न सरफेस पे, तो हम लोग डिजायरेबल इंग्रेडिएंट्स में हम लोग डाल सकते हैं, जो अलग अलग प्रकार का oxidising reducing agent, wetting agent मतलब वेट बढ़ाने के लिए हम लोग उसको डाल सकते हैं, ब्राइटनिंग मतलब उसका कलर को और ब्राइट करने के लिए हम लोग डाल सकते हैं tinting material, anti foaming agent, delustering agent, anti static agent, ये सारा हमारा डिजायरेबल प्रॉपर्टीज़ है जो हम लोग को रिक्वायरमेंट के अनुसार हमको उसमें अप्लाई कर सकते हैं या फिर नहीं भी कर सकते। ठीक है, इसमें एडेसिव का काम क्या था हमारा, जो हमको यार्न हेयरनेस, जो हमको प्रॉपर्टीज यार्न हेयरनेस को इसका करना, प्रोट्रूडिंग फाइबर को सरफेस पे चिपकाना, है ना, और हमारा प्रोटेक्टिव फिल्म यार्न सरफेस पे उसको कवर करना। ठीक है, तो ये क्या, इसमें कौन कौन सा हमारा मेनली हम लोग यूज़ कर रहे थे, स्टार्च का क्या यूज़ कर रहे थे हम लोग, हाँ कॉटन के लिए हम लोग स्टार्च का यूज़ करते हैं, और सिंथेटिक मटेरियल के लिए हम लोग पीवीए पॉलीविनाइल अल्कोहल का हम लोग इस्तेमाल करते हैं, वो भी मॉडिफाइड टाइप ऑफ स्टार्च है वो भी। ठीक है, तो बाद हम लोग जो एडेसिव से जो हमारा प्रोटेक्टिव कोटिंग जो बना है, फिल्म बना है, उसका देखा गया कि वो बहुत थोड़ा स्टीफ है, है ना, वो स्टीफ इन नेचर था, रफ था सरफेस उसका रफ था, लेकिन हमको यार्न सरफेस पे कैसा चाहिए कि स्मूथ होना चाहिए और थोड़ा फ्लेक्सिबल होना चाहिए, तो उसको पाने के लिए हमको इसका अप्लाई करना पड़ा लुब्रिकेंट और सॉफ्टनर का। ये क्या करता है कि जो हमारा एडेसिव के कारण जो वो प्रोटेक्टिव फिल्म बना है यार्न सरफेस पे, उसको स्मूथ बनाता है और फ्लेक्सिबल बनाता है। ठीक है, एंटी माइक्रोबियल एजेंट क्या करता है, क्योंकि स्टार्च जो है अगर जैसे Sizing हो गया है ना, इस बीम को फिर हम लोग तुरंत लूम सेट पे नहीं जाता है, फिर वो स्टोरेज में रखते हैं हम लोग, जब लूम खाली रहता है, इसका ये, ये पर्टिकुलर डिज़ाइन का डिमांड आता है, तो फिर ये बीम जाता है लूम पे, तब तक वो हमारा स्टोरेज में रखा रहता है। तो Sizing जो मटेरियल जो स्टार्च यूज़ कर रहे हैं उसके कारण अगर थोड़ा दिन हम लोग रख देंगे हम लोग डैम कंडीशन में है बीविंग बीम को, जो बीम में Sizing हो वार्प को, तो उसमें फंगस लग जाता है, मल्ड्यू क्रिएट हो जाता है, ठीक है, और वो जहाँ जगह जगह वो यान को खाने लगता है, मतलब उसको डैमेज करता है वो, ठीक है, फंगस। तो उससे बचने के लिए हमको एंटी माइक्रोबियल एजेंट उसमें डाल देते हैं ताकि फंगस डेवलप ना हो। अब हम जितना दिन चाहे हम लोग बीम को रख सकते हैं ऐसे स्टोरेज में, ठीक है। तो फंगस को डेवलप ना होने के लिए हम लोग एंटी माइक्रोबियल एजेंट का इस्तेमाल करते हैं, एंटीसेप्टिक भी उसको हम लोग, ठीक है, क्लियर हुआ।
हो गया है। ये हम लोग स्टार्च क्यों यूज़ करते हैं? स्टार्च की क्यों, क्योंकि ये हमारा एडेशन इसका बहुत अच्छा है। Sizing, चूँकि हम लोग पढ़े कि इसको जब साइज़ अप्लाई किएँगे सिर्फ़ वीविंग को आसान बनाने के लिए किए हैं, इसको फिर वीविंग के बाद हमको डिसाइज करके हटाना पड़ता है, तो डिसाइजिंग ईजी हो जाता है स्टार्च के लिए, तो सस्ता होता है, ठीक है। तो इसके कारण हम लोग स्टार्च का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं मोस्टली कॉटन के लिए। सारा हम लोग डिस्कस। ये देखो टिपिकल रेसिपी है अलग अलग यान के लिए, जैसे कार्डेड कॉटन यान हम लोग पढ़े थे, कॉम्ड कॉटन यान होता है, कार्डेड यान होता है, है ना। कार्डेड कॉटन यान के लिए देखो modified starch 10.5 percent on the weight of water, मान सात सौ लीटर वाटर लिए उसका 10.5 परसेंट हमको निकालना है हमको, ठीक है, स्टार्च का। उसके बाद पी हम लोग ऐड कर देते हैं two point eight six percent. ये हमारा एक बाइंडर हो गया हमारा six point six percentage, lubricant हो गया point six point seven percent. और जो पेस्ट बना हमारा, ये सारे केमिकल का जो पेस्ट बना उसका विस्कोसिटी होना चाहिए six point five plus minus point two seconds. Viscosity क्या बताता है कि कोई भी लिक्विड का फ्लो रेट बताता है कि कितना टाइम में वो फ्लो करेगा, ठीक है। तो Sizing के लिए देखा गया कि सिक्स के अबव जो इस विस्कोसिटी होता है, ज़्यादा कर कम करेंगे, ठीक है, अगर विस्कोसिटी मान लीजिए कम कर दिए क्या होगा कि लिक्विड तो गया यान में लेकिन तुरंत बाहर निकल गया, तो वेट पिकअप उसका कम हो गया। तो ऐसा होना चाहिए हमारा जो पेस्ट ऐसा होना चाहिए कि यान में जाए, है ना, जो मतलब इमर्सन रोल से जो हम लोग साइज़ बॉक्स में यान को हम लोग इमर्स करते हैं तो वो, वो पिकअप करे, ठीक है, और जब बाहर निकले तो ऐसा नहीं कि तुरंत वो लिक्विड उसमें वापस निकल जाए, उसमें यान में रहे वो, इसलिए थोड़ा सा विस्कस टाइप का, थोड़ा गाढ़ा टाइप का हम लोग बनाते हैं, ठीक है। इसके लिए विस्कोसिटी हम लोग सिक्स के बियॉन्ड रखते हैं, सिक्स के आसपास, सिक्स सेवन के आसपास हम लोग विस्कोसिटी रखते हैं Sizing पेस्ट का, ठीक है। उसी प्रकार से कॉम्ड कॉटन का हमारा ये परसेंटेज है हमारा रेसिपी का। पॉलिस्टर कॉटन अगर ब्लेंड है तो उसके लिए ये रेसिपी। अब इसको हम लोग तैयार कैसे करते हैं, प्रिपरेशन Sizing हम लोग केमिकल देखें, तीन चार तरह केमिकल हम लोग इंग्रेडिएंट्स यूज़ करते हैं, उसको तैयार कैसे करते हैं, प्रिपेयर कैसे करते हैं। तो सबसे पहले 700 लीटर का वाटर लेते हैं हम लोग टैंक में, ठीक है, नॉर्मल टेम्परेचर पे, into the pre mixture, pre mixture vessel में हम लोग लेते हैं, ठीक है। Properly weigh all the chemicals required. अब जितना जितना हमको जो हम परसेंटेज अभी देखें रेसिपी के अनुसार कि 12.5 परसेंट होना चाहिए, 6.6 परसेंट होना चाहिए लिक्विड, है ना, तो सारे को हम लोग वेट करेंगे, ठीक है।
Properly weigh all the chemical required add modified पहले सबसे पहले पानी में मॉडिफाइड स्टार्च को पहले स्टार्च को डालेंगे, उसके बाद पीवीए को डालेंगे, तब एक्रेलिक बाइंडर को डालेंगे, ठीक है? Slowly in the pre mixer vessel ये सारा किसमें डाल रहे हैं? प्री मिक्सर वेसल में अभी, ठीक है? उसके बाद हम लोग ये डाल के हम लोग पंद्रह मिनट तक उसको चलाएँगे पानी के साथ, ठीक, पंद्रह मिनट तक। उसके बाद हम लोग कुकर, उसके बगल में कुकर रहता है जिसमें पकना है उसको, ठीक है? Start the stirrer of the cooker. अब उसके बाद जो नीचे में वेसल में नीचे में स्टरर रहता है प्लेट का, वो घूम स्टर, उसको स्टर बोलते हैं। तो कुकर का स्टर को हम लोग स्टार्ट करेंगे। Transfer the mixture to the close cooker, जो हमारा मिक्सचर प्री मिक्सचर में बनाया हम लोग पंद्रह मिनट तक, तो ट्रांसफ़र करेंगे कुकर में, बड़ा ऐसा कुकर रहता है वो। From pre close all the open valve, उसके बाद सारा जो ओपन वॉल था कुकर को उसको बंद कर देंगे हम लोग, क्लोज कर देंगे, ठीक है। उसके बाद उसको हीट करेंगे, उसमें स्टीम इंजेक्ट करके, है ना, स्टीम डाल डाल के हम लोग को हीट करना है, किसको, कुकर में जो हम लोग डाले हैं सारा इंग्रेडिएंट्स को। Heat the cooker mixture with the injection of direct steam. Steam will auto cut when the cooker temperature reaches the preset limit. 110 degree, जैसे चूंकि स्टीम डाल रहे हैं हम लोग तो उसका टेम्परेचर बढ़ेगा, 110 डिग्री होगा तो स्टीम ऑटो कट हो जाएगा, स्टीम अब जलना बंद हो जाएगा, ठीक है। It takes around thirty to thirty five minutes, तीस से पैंतीस मिनट में 110 डिग्री तक वो पहुंच जाएगा, जब तक वो पकते रहेगा वो, है ना, स्टरर चलते रहेगा और सारा केमिकल पकेगा उसमें। Cook the mixture for another forty minutes, उसके बाद फिर 40 मिनट और उसको पकाना है, तैयार करना है। The temperature of the cooker will reach to around 120 to 125 degree Celsius depending on the size recipe, ठीक है। तो 120 से 125 डिग्री तक उसको 40 मिनट तक हमको स्टर करना है, ठीक, चलाना है। Start the stir of the storage vessel. अब अब हमारा कुकर हो गया, अब उसके बगल में हमारा स्टोरेज वेसल रहता है, ठीक है। तो उसका हम लोग, अच्छा ये जो भी Sizing मटेरियल है, चाहे प्री मिक्सचर है या कुकर है या स्टोरेज वेसल है, सब में स्टरर रहता है, हैं। तो जो भी अगर मान लीजिए कि स्टोरेज मटेरियल में भी डालें हम लोग तो उसको चलाते ही रहना, केमिकल को, साइज पेस्ट को छोड़ नहीं देना है, ठीक है। जब तक रहेगा वो चलते ही रहेगा, स्टरर उसका घूमते ही रहेगा। Start the stir of the storage vessel and then transfer the cooked size paste to the respective storage vessel, ठीक है। तो स्टोरेज वेसल में हम लोग ट्रांसफ़र कर दिए कि कौन सा जो बना हुआ, जो तैयार हुआ हमारा, कुक हुआ जो Sizing पेस्ट। उसके बाद देखो अब यहाँ पे add lubricant with the size paste as storage. Lubricant कहाँ ऐड कर रहे हैं, तो स्टोरेज वाला बॉक्स में। शुरू में नहीं डाले थे हम लोग लुब्रिकेंट, कहाँ डाल रहे हैं, तब जब तक बन के तैयार हो गया हमारा, स्टोरेज वेसल में आ गया, तब हम लोग लुब्रिकेंट जितना हमको प्रोपोर्शन है, जो परसेंटेज है, उतना परसेंट हम लोग लुब्रिकेंट डालेंगे। Maintain storage temperature at around eighty to ninety degree. अब जो स्टोरेज में हमारा जो बन के आ गया Sizing पेस्ट, उसका टेम्परेचर हमको 80 से 90 डिग्री मेंटेन करना है, उतना पे वो हमारा जो Sizing पेस्ट है वो प्रॉपर मिक्स रहेगा। Paste is ready to transfer to the saw box of sizing machine. अब स्टोरेज वेसल से वो पेस्ट हमारा ट्रांसफ़र होगा वाया डक्ट के थ्रू, है ना, पाइप के थ्रू, कहाँ पे, तो Sizing मशीन का जो सौ बॉक्स है, साइज बॉक्स है, उसमें वो ट्रांसफ़र होगा हर मशीन में। समझ में आ गया? तो इस तरह से हम लोग तैयार करते हैं Sizing पेस्ट।
ये भी हम लोग पढ़ चुके हैं। Sizing मशीन में चार जोन थे, krill zone, size box zone, drying zone और हेड स्टॉक जोन। ये क्रिल जोन जो हम लोग को वार्पिंग से जो बीम मिला है उसको हम लोग लगाते हैं। साइज़ बॉक्स जोन सब बीम में से यार निकल के एक जगह होके Sizing में आता है, साइज़ बॉक्स में आता है, जहाँ पे साइज़ केमिकल जो तैयार किए हम लोग Sizing पेस्ट उसमें रहता है, ठीक है, इसमें डाल के तो यान को हमको इससे पास कराना है। ऊपर हमारा स्क्वीजिंग रोलर रहता है है ना, एक्सेस पिकअप जो उसको वो रिमूव करता है, क्योंकि हमको दस पर हमको पता चल गया कि साइज़ और वेट पिकअप कितना रखना है, उसके अकॉर्डिंग इसका प्रेशर हम लोग सेट करेंगे, किसका, स्क्वीज रोलर का, ठीक है। तो जो एक्सेस वेट पिकअप हो लिया है उसको वो रिमूव करेगा, ठीक है। उसके बाद कहाँ जाएगा वो ड्राइंग सिलेंडर पे सूखने के लिए। तो फाइनली हमारा स्प्लिटिंग जोन होकर हमारा बीम में, वीवर बीम में वो वाइंड हो जाता है, ठीक है। तो ये चारों जोन का हमारा Sizing मशीन होता है, फोर जोन में। ये सारा हम लोग डिस्कस कर चुके हैं क्रिल के बारे में, कितने प्रकार का क्रिल होता है। Viscosity of a fluid indicates its resistance against the flow. <coughs> जो हम लोग बताएँ विस्कोसिटी क्या है कि कितना समय ले रहा है, मतलब उसको रेसिस्टेंट टू फ्लो है ना, फ्लो में रेसिस्टेंस को हम लोग विस्कोसिटी बोलते हैं। ज़्यादा विस्कोसिटी मतलब धीरे वो फ्लो करेगा, कम विस्कोसिटी आसानी से फ्लो कर जाएगा, ठीक है। The viscosity of the size paste is mainly influenced by the concentration, है ना, किस पे वो डिपेंड करेगा कि पर्टिकुलर वाटर में कितना परसेंटेज हमारा Sizing मटेरियल है, तो वो डिसाइड करेगा कितना विस्कोसिटी है ना। अगर पानी कम है मटेरियल ज़्यादा है तो विस्कोसिटी ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा वो, पानी ज़्यादा है मटेरियल कम है तो पतला हो जाएगा वो। तो Sizing में किस पे डिपेंड करेगा वो, तो कंसंट्रेशन पे, ठीक है। और कंसंट्रेशन का फार्मूला क्या था, इस oven dry mass of size material divided by total size पे पेस्ट, है ना, ये हमारा हो गया कंसंट्रेशन। तो सॉलिड कंटेंट जो है आ, वो उसको इन्फ्लुएंस करता है विस्कोसिटी को और टेम्परेचर, है ना। अगर हम लोग टेम्परेचर ज़्यादा कर देंगे तो उसका विस्कोसिटी कम हो जाएगा, ठीक है ना। तो टेम्परेचर और सॉलिड कंटेंट कितना है Sizing पेस्ट में, वो इन्फ्लुएंस करता है sizing viscosity of size paste. Higher concentration implies higher viscosity, मतलब सॉलिड कंटेंट अगर ज़्यादा है तो विस्कोसिटी ज़्यादा होगा, ठीक है। Viscosity of size paste reduces with the increase of temperature, अगर टेम्परेचर बढ़ा देंगे तो उसका विस्कोसिटी कम हो जाएगा, हमारा लिक्विड नेचर हो जाएगा वो। तो सॉलिड कंटेंट और टेम्परेचर दोनों हमको इन्फ्लुएंस करता है विस्कोसिटी को। समझ में आ रहा है या डाउट किसी को है?
ये हमारा साइज़ टेकअप परसेंटेज या साइज़ एड ऑन परसेंटेज जो हम लोग पहले देखे थे उसको तो दो या तो एड ऑन बोलेंगे या साइज़ टेकअप बोलेंगे, ठीक है। इसका फार्मूला क्या था वो? वेट ऑफ़ साइज़ मटेरियल मतलब oven dry mass of size material divided by weight of unsize yarn, ठीक है। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं हम लोग, weight of size yarn minus weight of unsize yarn, है ना, टोटल साइज़ यान का वेट माइनस जब साइज़ से पहले का वेट, तो माइनस कर दें तो क्या निकल जाएगा, कितना वो हमारा Sizing मटेरियल का वेट है वो निकल जाएगा, है ना, क्योंकि वो ड्राई हो गया है। तो अगर हम लोग Sizing यान का हम लोग वेट कर लें, उसमें माइनस कर दें कि अनसाइज यान का कितना मास था, तो टोटल वेट किसका निकलेगा, तो Sizing मटेरियल का निकल जाएगा, ठीक है, divided by weight of unsize yarn, ठीक है। इसको हम लोग देखते हैं तो ये हो weight of size material divided by weight of unsize yarn, तो ये हमको इंटू हंड्रेड ये क्या दे देगा, तो साइज़ एड ऑन परसेंटेज या साइज़ टेकअप, मतलब यान कितना टेकअप किया, ठीक है, फाइनल Sizing होने के बाद कितना परसेंटेज हमला हमारा जो है Sizing मटेरियल उसमें टेकअप किया, वही हमारा साइज़ टेकअप परसेंटेज या size add on percentage. Weight pickup is the ratio of mass of size paste pickup by the corresponding mass of yarn express as percentage, ये भी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं अभी। अब जो <clears throat> size pickup है या एड ऑन है, उसको फैक्टर जो अफेक्ट करता है क्या क्या है, तो सबसे पहले विस्कोसिटी है ना, अगर विस्कोसिटी बहुत कम रहेगा तो वेट पिकअप हमारा कम होगा, तो मटेरियल उसमें रहेगा ही नहीं, यान में निकल जाएगा तुरंत साइज पेस्ट, ठीक है। विस्कोसिटी अगर बहुत ज़्यादा रहेगा तो वेट पिकअप भी कम होगा हमारा, है ना, वो मटेरियल को जितना टाइम में वो जितना पिकअप करना चाहे, ज़्यादा गाढ़ा रहेगा तो वो पिकअप नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो कम में भी प्रॉब्लम है, ज़्यादा में प्रॉब्लम है, तो ऑप्टिमम लेवल हमारा विस्कोसिटी होना चाहिए, ठीक है। लुब्रिकेशन, उसके बाद हमारा डिग्री ऑफ साइज पेनिट्रेशन है, कितना साइज पेनिट्रेट किया हमारा उसमें। स्क्वीज रोलर प्रेशर, हमारा स्क्वीज रोलर का प्रेशर कितना हम दे रहे हैं, है ना, तो अगर ज़्यादा प्रेशर रहेगा तो ज़्यादा वेट एक्सेस मटेरियल को ज़्यादा निकाल देगा वो, तो पिकअप हमारा कम हो जाएगा। मशीन का स्पीड, अगर स्पीड हम बहुत स्पीड से करेंगे, मशीन को चलाएंगे तो जितना टाइम हमको उसको पिकअप के लिए चाहिए था यान को, उतना टाइम मिल नहीं पाएगा, तो कम पिकअप करेगा। तो ये सारा फैक्टर उस पर अफेक्ट करता है Sizing पिकअप का। वन बाई वन देखते हैं हम लोग। The weight pickup generally increase with the increase in viscosity, है ना, क्योंकि अभी हम लोग देखें कि वेट पिकअप कैसे बढ़ेगा, तो विस्कोसिटी थोड़ा सा हम लोग बढ़ाएंगे तो वेट पिकअप बढ़ेगा हमारा, लेकिन एक सर्टेन लिमिट के बाद अगर हम लोग और बढ़ाएंगे विस्कोसिटी तब वो कम नहीं लगेगा, ठीक है। तो शुरू में विस्कोसिटी बढ़ाने से वेट बढ़ता है, लेकिन एक लिमिट के एक, हमारा टारगेट के बाद हमारा एक ऑप्टिमम लेवल के बाद वो घटता है, ठीक है। Viscosity also determine the penetration of size paste within the yarn structure, ठीक है।
If more penetration is desired then viscosity should be lowered and vice versa ठीक है? अगर पेनिट्रेशन हमारा यान में साइज़ का ज़्यादा चाहिए, ज़्यादा एड ऑन चाहिए तो विस्कोसिटी तो थोड़ा कम करेंगे, ठीक है? For bulky yarns penetration is relatively easy and therefore higher viscosity may be preferred. अगर बल्कि यान है मतलब ओपन यान मतलब ज़्यादा टाइट यान नहीं, ओपन टाइप का यान है तो उसमें चूँकि वाइड बहुत है मतलब जगह बहुत है अंदर में, है ना, एयर स्पेस ज़्यादा है यान के अंदर, तो विस्कोसिटी हमको ज़्यादा रखना पड़ेगा, नहीं तो कम में क्या होगा कि सारा मटेरियल उसमें ज़्यादा चल जाएगा, ठीक है। तो विस्कोसिटी हमको हायर विस्कोसिटी वाला हमको साइज पे से लेना, तो यान का टाइप के अनुसार हम लोग विस्कोसिटी को हम लोग डिसाइड करते हैं, ठीक है। Squeezing pressure, the squeeze pressure forces out the excess paste pickup by the warp sheet. Squeeze pressure क्या करता है, जो वेट पिकअप किया है, है ना, हमको हमको दस परसेंट रखना है या बारह परसेंट रखना है, तो चूँकि इम्प्रेग्नेट किया हमारा किसमें, साइज बॉक्स में यान, उसमें मटेरियल केमिकल ज़्यादा अब्जॉर्ब किया, अब हमको एक्सेस जो मटेरियल अब्जॉर्ब किया उसको रिमूव करने का काम कौन करता है, स्क्वीज रोलर, ठीक है। Beside, the pressure distributes the paste uniformly over the yarn surface and causes size penetration within the yarn structure. Higher squeeze pressure reduces the weight pickup and uh, add-on percentage. और प्रेशर हम लोग हायर स्क्वीज प्रेशर हम लोग बढ़ा देंगे तो हमारा क्या करेगा, वेट पिकअप को रिड्यूस कर देगा, कि ज़्यादा मटेरियल हमारा एक्सेस आउट हो जाएगा, तो साइज एड ऑन हमारा कम हो जाएगा। स्क्वीज प्रेशर और इसमें साइड ऑन ग्राफ है, है ना, जैसे जैसे हम लोग बढ़ाएंगे एड ऑन उसका हमारा कम होते जाएगा। हार्डनेस ऑफ टॉप रोलर, जो दो रोलर के बीच से यान पास करते हैं ना, स्क्वीज रोलर में दो, दो पेयर ऑफ रोलर है स्क्वीज रोलर में, एक टॉप एक बॉटम। हम लोग ये भी देखें कि नीचे वाला जो रोलर वो हार्ड रहता है, स्टील का बना रहता है, ऊपर वाला रोलर में कवर रहता है रबर का, है ना, कोटेड रहता है, ठीक है। तो उसका जो हार्डनेस है, अगर बहुत हार्डनेस कम है तो हमारा उसमें प्रॉब्लम है, <laughs> अगर ज़्यादा है तो प्रॉब्लम है। <coughs> The bottom squeeze roller is made of stainless steel. The top roller having a metallic core part covered with synthetic material. If the hardness of the top roller is low, है ना, अगर उसका हार्डनेस कम है, then there will be flattening of the roller. हाँ, तो फ्लैटनिंग, रोलर का फ्लैटनिंग मतलब उसका नीप पॉइंट जहाँ पे प्रेशर चाहिए वो प्रेशर हमारा फ्लैट हो जाएगा। हाँ, दो रोलर अगर हम लोग ये कर रहे हैं, अगर ये फ्लैट है मतलब लूज सरफेस है, टाइट नहीं है, क्या होगा कि जो नीप पॉइंट पे जो प्रेशर लग रहा था वो, वो प्रेशर नहीं लगेगा, वो एरिया बढ़ जाएगा, वो किसी एक पॉइंट पर कंसंट्रेट नहीं करेगा। Thus the contact area increases, तो जो कॉन्टैक्ट एरिया है वो इंक्रीज कर जाएगा। कब? जब हमारा उसका <clears throat> हार्डनेस जब लो रहेगा तो ठीक है? Which effectively reduces the pressure acting at the nip zone तो निप जोन निप किसको बोल रहे हैं? जहाँ पे दोनों पॉइंट मिल रहा था उसको, ठीक है? तो निप जोन पे हमारा प्रेशर कम हो जाएगा, जब हमारा हार्डनेस कम रहेगा मटेरियल ऊपर वाला टॉप रोलर का कोटिंग का, ठीक है? इन कंट्रास्ट और उसके उसके कारण क्या होगा? Therefore the size pickup increase ठीक है? तो उसका पिकअप मतलब वो जितना एक्सेस आउट करना चाहिए था वो नहीं कर पाएगा, क्योंकि प्रेशर कम लग रहा है हमारा तो हमारा पिकअप ज़्यादा इंक्रीज कर जाएगा। In contrast harder roller gives sharper nip and lower weight pickup अगर हार्डनेस बहुत बढ़ा देंगे तो ज़्यादा प्रेशर लगेगा और ज़्यादा मटेरियल को एक्सेस आउट कर देगा, ठीक है? तो पिकअप हमारा कम जाएगा। द शोर उसको शोर हार्डनेस बोलते हैं। जो रबर मटेरियल हम लोग कोट वहाँ पे लगाए हैं मेटेलिक सरफेस पे टॉप रोलर पे, उसका जो हार्डनेस को हम लोग बोलते हैं शोर हार्डनेस और वो कितना होना चाहिए? तो 45 डिग्री के अराउंड होना चाहिए। अच्छा जो हम लोग <coughs> तो सिंथेटिक मटेरियल जो हम लोग टॉप रोलर पे हम लोग अप्लाई किए हैं, है ना, उसका थिकनेस भी हमारा डिपेंड करता है फ्लैटनिंग का। If the thickness of synthetic rubber cover on the top roller is greater अगर थिकनेस बड़ा है then extent of flattening is more जो फ्लैटनिंग हो रहा तो अगर थिकनेस ज़्यादा है तो हमको प्रेशर और ज़्यादा अप्लाई करना पड़ेगा, नहीं तो क्या होगा कि जो प्रेशर निप पॉइंट पे था वो कम हो जाएगा कॉन्टैक्ट एरिया हमारा बढ़ जाएगा वो। This will reduce the nip pressure and thus the weight pickup will increase और वेट प्रेशर कम होगा तो वेट पिकअप हमारा इंक्रीज कर। नेक्स्ट किस पे अफेक्ट करता है? Position of immersion roller immersion roller जो हमारा जान को ले जा रहा कहाँ? उसमें।
यान जो वार्प शीट है उसको कहाँ ले जाता है? Size बॉक्स में। और उसको इम्प्रेग्नेट होने के लिए वहाँ पे ले जाता है। तो उसके इमर्सन रोल का जो हाइट है, कितना वो डिप किया है या कितना ऊपर है साइज़ बॉक्स का लेयर से, है Sizing मटेरियल से तो उसके अकॉर्डिंग भी हमारा वेट पिकअप इन्फ्लुएंस होता है। तब if the height of immersion roll is lowered है ना, अगर बहुत नीचे कर दिए साइज़ बॉक्स में then residence time of the warp sheet within the size paste increases अगर हम लोग इमर्सन रोल का हाइट को नीचे कर देंगे साइज़ पेस्ट में ज़्यादा नीचे तो यान पूरा भीगेगा नीचे मतलब उसका जो कॉन्टैक्ट टाइम हो गया, यान का Sizing पेस्ट के साथ वो बढ़ गया हमारा, है ना तो हमारा वेट पिकअप बढ़ जाएगा, ठीक है। This will lead to increase in weight pickup if other factors are constant और अगर हाइट हमारा साइज़ पेस्ट जस्ट टच कर रहा है मतलब पूरा अंदर नहीं जा रहा तो वहाँ पे कॉन्टैक्ट टाइम कम हो जाएगा और वेट पिकअप हमारा कम। तो इमर्सन रोल का हाइट कितना अंदर गया है उसमें या कितना ऊपर है, उसमें भी हमारा वेट पिकअप इन्फ्लुएंस करता है। स्पीड ऑफ़ Sizing बता दिए कि अगर मशीन का स्पीड अगर बढ़ा देते हैं हम लोग तो जो कॉन्टैक्ट टाइम है यान का वो कम जाएगा, है ना? तो वेट पिकअप हमारा कम जाएगा, ठीक है? Higher speed reduces the residence of the yarn within the paste which should uh, reduce the weight pickup. Higher speed increases the drag force between the warp sheet and size paste which should use more flow of paste with the warp sheet. Higher speed reduces the time of squeeze the weight pickup. ठीक है तो हायर स्पीड से एक फ़ायदा ये भी होगा कि स्क्वीजिंग हमारा टाइम जो था वो इंक्रीज कर जाएगा हमारा। और आ, हाँ सॉरी स्क्वीजिंग जो higher speed reduce the time of squeezing है ना? जितना अगर स्पीड कम करेंगे तो स्क्वीजिंग टाइम हमारा ज़्यादा लग रहा था उसको ज़्यादा एक्सेस आउट कर रहा था मटेरियल को। अब स्पीड बढ़ा दी हम लोग तो स्क्वीजिंग टाइम भी कम जाएगा जल्दी करके उसको आगे बढ़ाना है। तो हमारा जो एक्सेस कर रहा मटेरियल को वो हमारा उतना कम टाइम उतना नहीं कर रहा जितना लोअर टाइम में कर रहा था हमारा, ठीक है? तो इस प्रकार से हमारा स्क्वीजिंग टाइम हमारा कम जाएगा और वेट पिकअप हमारा बढ़ जाएगा, ठीक है? तो दोनों कारण हो सकता है। हायर स्पीड रिड्यूस भी कर सकता है या इस, इस एंगल से देखें हमारा तो वेट पिकअप हमारा बढ़ भी सकता है।
चार प्रकार के Sizing होते हैं, light sizing, pure sizing, medium sizing, heavy sizing. अगर सॉलिड कंटेंट का परसेंटेज, टोटल वेट का percentage ten to fifteen percent है तो उसको हम लोग बोलेंगे light sizing. Application of size ingredient up to ten percent है ना, तो टेन से फिफ्टीन परसेंट अगर टोटल इंग्रेडिएंट का वेट अगर है टोटल वेट के कंपेरिजन में, उसको लाइट Sizing. अगर eleven to fifteen fifteen percent sorry pure sizing बोलते हैं हम लोग, प्योर Sizing, ठीक है। टेन परसेंट तक अगर है तो उसको प्योर Sizing, टेन से इलेवन से फिफ्टीन परसेंट है तो लाइट Sizing, ठीक है। अब उसके बाद अगर सिक्सटीन से ट्वेंटी है तो हमारा मीडियम Sizing, और तो अबव है तो हमारा फोर्टी से अबव है तो हमारा हेवी Sizing. चार प्रकार का Sizing हम लोग। ड्राइंग जोन भी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। सिलेंडर ड्राइंग में दो प्रकार का होता है, टू सिलेंडर मशीन जो पहले वाले मशीन में थे, अब हालांकि ऑब्सोल्यूट हो गया। अब हमारा मल्टी सिलेंडर ड्राइंग छः या आठ सिलेंडर का ड्राइंग सिलेंडर रहता है। और एक तो हो गया सिलेंडर ड्राइंग, दूसरा मेथड है हॉट एयर ड्राइंग। एक चैम्बर रहता है, है उसमें हॉट एयर सर्कुलेट करते हैं हम लोग, इंजेक्ट करते हैं और वहाँ से यान को पास करते हैं। दोनों तरीका है, लेकिन ज़्यादा हमारा ये वाला इस्तेमाल होता है, ठीक है। मल्टी सिलेंडर मशीन ऑलरेडी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। सिलेंडर है, अंदर से हम लोग स्टीम के द्वारा इसके सरफेस को हम लोग हीट करते हैं, है ना, और जहाँ से हमारा यान इसके सरफेस से यान पास होता है और हमारा जो वाटर वो एवेपोरेट होता है, ड्राई होता है। ये हमारा इस तरह से रहता है, ठीक। यान यहाँ से पास हो रहा है, ये सारा हमारा ड्राइंग सिलेंडर है। ऊपर में जो एवेपोरेट हो रहा है उसको एग्जॉस्ट करने के लिए डक्ट बने रहते हैं, जो वाटर एवेपोरेट हो रहा है यान सरफेस से बाहर की तरफ वो ऊपर ले आता है इन्वायरमेंट में। ये टू सिलेंडर जो पहले यूज़ होता था और जो मल्टी सिलेंडर उसके बीच में कंपेरिजन है। <clears throat> Hot air drying इस तरह के चैम्बर रहते हैं, हॉट एयर हमारा इंजेक्ट होता है और यहाँ से यान हमारा पास होता है। इसमें सिलेंडर का इस्तेमाल नहीं होता है, सिर्फ गाइड रोलर है, यहाँ से यान पास हो रहा है। हॉट एयर चूँकि चैम्बर में पूरा हॉट एयर है, उससे हमारा यान ड्राई होता है। ये हमारा पैसेज ऑफ मटेरियल है, बैक बीम से फिर कहाँ जाएगा तो Sizing बॉक्स में, वहाँ से निकल के कहाँ जाएगा तो ड्राइंग सिलेंडर में, Sizing मतलब स्प्लिटिंग जोन, सब वीवर बीम बन। टॉप जो स्क्वीज रोलर है, हम लोग टॉप रोलर में क्या है कि ऊपर से जो चूँकि हम लोग पढ़े हैं कि स्क्वीज रोलर में ऊपर से हम लोग टॉप रोलर को प्रेशराइज करते हैं, तो अगर हम लोग यूनिफॉर्म डायमीटर का टॉप रोलर अगर यूज़ करेंगे तो प्रेशर पड़ते पड़ते क्या होगा, हमारा साइड वाला हमारा बीच वाला धस जाएगा, साइड वाला डायमीटर मतलब बीच का डायमीटर और साइड का दोनों डिफरेंसेस आ जाएगा यूज़ करते करते। उससे बचने के लिए हम लोग क्रोनिंग टाइप का रोलर इस्तेमाल करते हैं, मतलब साइड में डायमीटर कम रहेगा और बीच में ज़्यादा रहेगा, ताकि जो, जो प्रेशर पड़े तो इसका यूनिफॉर्म हमारा निप पॉइंट पे प्रेशर यूनिफॉर्म रहे और इसका डायमीटर डिफरेंसेस ना, ठीक है। तो हम लोग इसको बोलते हैं crown top roller. High pressure squeezing use to reduce the load on the drawing system. अभी जो नया मशीन है उसमें स्क्वीजिंग प्रेशर को हम लोग हाई रखते हैं ताकि हमारा मैक्सिमम मटेरियल एक्सेस आउट हो जाए और जो ड्राइंग सिलेंडर पर लोड ज़्यादा ना हो। कि अगर मटेरियल यान में अगर स्क्वीज नहीं होगा तो उसको सुखाने का काम कौन करेगा, ड्राइंग सिलेंडर, ठीक है। और Sizing मशीन में देखा गया कि सबसे ज़्यादा एनर्जी का कंजम्पशन हमारा ड्राइंग सिलेंडर हो रहा है, ठीक है। तो उस पर लोड कम करने के लिए हम लोग हाई प्रेशर स्क्वीजिंग का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो जो प्रेशर रहता है वो लगभग एक लाख न्यूटन रहता है ऊपर से जो हम लोग प्रेशराइज करते हैं टॉप रोलर। और कैसे करते हैं, this force is applied on the two sides of the metallic core of top squeeze. तो दोनों साइड में हम लोग अप्लाई करते हैं, है ना, दोनों कोर पे, दोनों किनारे पे हम लोग उसको अप्लाई करते हैं प्रेशर फोर्स को। This pressure is good enough to cause bending at the top in the top squeeze roller which may result uneven pressure along the nip line. इतना जो फोर्स लगा रहे हैं दोनों साइड में तो क्या होगा, अनइवन प्रेशर होगा निप लाइन पे, धीरे धीरे यूज़ करते करते हमारा, ठीक है, बेंडिंग कर उसको बेंड हो जाएगा और उसको जो निप पे जितना प्रेशर यूनिफॉर्म नहीं लगेगा हमारा। The synthetic rubber coated surface of the top squeeze roller is subjected to grinding operation so that the diameter at the sides is lower as compared to that of the mid. ठीक है, तो साइड वाला को हम लोग कम करेंगे ताकि हमारा जो प्रेशर निप का जो प्रेशर है वो हमारा ज़्यादा वहाँ पे आए। This is compensated by bending of the top roller and uniform pressure is obtained along the nip line. ठीक है ना, तो इस तरह से हम लोग नेक्स्ट हमारा percent occupation and equivalent yarn diameter. The size box में जो यार्न जा रहा है ना, तो क्लोजनेस कितना है, मतलब टच करके जा रहा है या यार्न के यार्न के बीच में हमारा डिस्टेंस गैप है, वो बताता है परसेंट ऑक्यूपेशन। ठीक है, अगर हमारा टच होके जा रहा है तो हंड्रेड परसेंट ऑक्यूपेशन होगा। है, hundred percent occupation means that yarns are physically touching each other. The number of yarns with hundred percent occupation can be calculated approximately nominal yarn diameter is known. ठीक है, equivalent yarn diameter indicate the space between the two yarns in terms of yarn diameter. ठीक है, तो हमारा इफ़ ये दो फिगर है हमारा, ठीक है, दोनों अगर इक्विवेलेंट डायमीटर हमारा जीरो हो गया, ठीक है, तो दोनों यार्न हमारा टच करके जाएगा और हंड्रेड परसेंट ऑक्यूपेशन होगा। अगर इक्विवेलेंट डायमीटर अगर हमारा उसमें आ गया फिफ्टी परसेंट तो हमारा दोनों टच करके नहीं जाएगा, ऑक्यूपेशन फिफ्टी परसेंट होगा। If figure one में क्या बता रहा है, with hundred occupation that is zero equivalent yarn diameter.
है ना? तो ये हमारा इक्विवेलेंट डायमीटर इसमें क्या है? ज़ीरो है, ठीक है? और इसमें हमारा एक डायमीटर के बराबर इक्विवेलेंट डायमीटर है तो हंड्रेड परसेंट ऑक्यूपेशन हो गया और ये हमारा फिफ्टी परसेंट ऑक्यूपेशन हो गया। ये उसका फार्मूला है परसेंट ऑक्यूपेशन का। Actual number of yarns in the warp sheet warp sheet में कितना टोटल वार्प है एंड्स है divided by number of yarn in the warp sheet with hundred percent occupation है, उसमें से कितना हमारा हंड्रेड परसेंट वाला ऑक्यूपेशन हुआ है। The percent occupation and equivalent yarn diameter related with the following relation ये उसका रिलेशन है percent occupation hundred divided by one plus equivalent yarn diameter If the percent occupation is very high, then the yarn may not be uniformly coated by the size film. ठीक है? अगर हमारा परसेंट ऑक्यूपेशन बहुत ज़्यादा है हंड्रेड परसेंट है तो को कोट करने का जगह ही नहीं यार्न एक दूसरे से सटा हुआ है तो Sizing कोटिंग का उसमें हमारा जगह नहीं स्पेस नहीं है तो यार्न में भी no may not be uniformly coated by the size film ठीक है? For warp sheet having very large number of yarns it may be preferred to use two size box अगर हमारा वार्पिंग शीट में नंबर ऑफ़ एंड्स ज़्यादा है तो अगर एक ही साइज़ बॉक्स यूज़ करेंगे तो परसेंटेज ऑक्यूपेशन हमारा बढ़ जाएगा मतलब यार्न टच होकर जाएगा और साइज़ फ़िल्म का जो कवरिंग है वो कम हो जाएगा यहाँ पे। तो उस अगर नंबर ऑफ़ एंड ज़्यादा है तो दो साइज़ बॉक्स का साइड बाई साइड हम लोग यूज़ करते हैं, ठीक है। फिफ्टी परसेंट यार्न्स हमारा पहला साइज़ बॉक्स में और फिफ्टी परसेंट यार्न हमारा सेकंड साइज़ बॉक्स में, ठीक है। प्लेटिंग में हम बता दिए थे कि वो चूँकि ड्राइंग के बाद यार्न हमारा पक जाता है है ना, एक दूसरे से स्टिकी हो जाता है तो उसको रिमूव करने के लिए हम लोग स्प्लिट रॉड, यूनिफॉर्म रॉड हम लोग स्मूथ रॉड हम लोग इंसर्ट करते हैं अलग अलग लेयर उसको डिवाइड करते हैं। लीज रॉड जिसको हम लोग बोलते हैं, इस तरह से, ठीक है। बाद हमारा Sizing के बाद क्या करते हैं हम लोग, बीमिंग में हम लोग जो वार्प साइज़ हुआ है तो हम लोग बीमिंग में वाइंड कर देते हैं, बीमिंग फाइनल हो रहा है। अब इसमें जो लेटेस्ट डेवलपमेंट है उसमें देखा गया है कि Sizing के पहले अगर यार्न को हम लोग प्री वेट कर दें हॉट वाटर से, ठीक है, हॉट वाटर से अगर हम लोग प्री मतलब पहले भिगो दें हम लोग Sizing में जाने से पहले, Sizing साइज बॉक्स में जाने से पहले यार्न को अगर हम लोग उससे पहले एक बॉक्स लगा के उसमें खाली गर्म पानी से यार्न को हम लोग ट्रीट कर देते हैं, तब उसका परफॉर्मेंस बढ़ जाता है हमारा, ठीक है। प्री उसको हम लोग बोलते हैं pre wetting of yarn before sizing. Pre wetting is a washing process which improves specific adhesive force, है ना। ये करने के बाद उसका एडेसिव फोर्स और बढ़ जाता है। Of size on the surface warp yarn and specially hot water is used in pre-wetting before impregnating warp sheet with the size solution. Warp sheet को साइज सोल्यूशन में जाने से पहले उसको हॉट वाटर से यार्न शीट को हम लोग वार्प शीट को हम लोग इम्प्रेग्नेट कर देंगे, उससे हमारा एडेसिव फोर्स जो है साइज मटेरियल का वो बढ़ जाता है।
Effect of pre wetting of warp yarn क्या क्या इफ़ेक्ट होता है? तो यार हेयरीनेस यार हेयरीनेस और कम हो जाता है अगर हम लोग प्री वेटिंग करके डालेंगे तो Sizing में, ठीक है? यार yarn hairiness was reduced as compare to sizing without pre wetting ठीक है? दोनों में कंपेयर किया गया, एक में प्री वेटिंग के साथ, एक में विदाउट प्री वेटिंग के साथ। तो प्री वेटिंग वाला देखा गया मतलब जिस यार्न शीट को हम लोग प्री वेट हॉट वाटर से ट्रीट करके हम लोग Sizing सॉल्यूशन में डाल रहे थे तो उसमें हेयरीनेस कम पाया गया, ठीक है? The initial modulus of size yarn with the pre wetting was higher than that of conventional ये साइज़ यार्न इसका इनिशियल मॉडुलस हमारा बढ़ जाएगा मतलब स्ट्रेंथ बढ़ जाएगा हमारा, ठीक है? Lower consumption of sizing agents pre wetting के साथ क्या है कि उसका कंजम्पशन कम जाएगा Sizing मटेरियल में। परफॉर्मेंस सेम है दोनों का, लेकिन इसमें जो कंजम्पशन मटेरियल जो एड ऑन है, वो कम एड ऑन में भी उतना ही परफॉर्म कर रहा है, ठीक है? And power with and power with pre wetting sizing concept तो प्री वेटिंग से हमारा बहुत सारा फ़ायदा होता है। अब लेटेस्ट डेवलपमेंट जितना है हमारा प्री वेटिंग होकर ही हमारा Sizing बॉक्स में जाता है वार्पशीट ठीक है? क्लियर हुआ? या कोई डाउट है? Sizing ये कंप्लीट हो गया तुम्हारा। तो हम लोग बीमिंग और लूमिंग दो बचे हुए हैं और उसके बाद कैलकुलेशन बचा हुआ है। तो बीमिंग कितना? बारह? अभी हम लोग स्टॉप करते हैं, दो बजे से फिर आ जाना। तो बीमिंग और लूमिंग हम लोग स्टार्ट कर देंगे, ठीक है ना? बीमिंग ख़त्म कर देंगे, फिर नेक्स्ट क्लास में हम लोग लूमिंग और उसके बाद कैलकुलेशन चले, ठीक है?